Welcome to my YouTube channel. बहुत सारे लोगों के बहुत सारे डाउट्स हैं, बहुत सारी क्वेरीज हैं सीआरपीएफ को सीआरपीएफ से जुड़ी सीआरपीएफ टाइपिंग जो हो रहा है सीएम का, उससे रिलेटेड। जैसे कि मेरा अभी टाइपिंग हुआ था तो मैं क्वालिफाई हो चुकी हूँ और थर्टी एट स्पीड निकली थी मेरी। उससे रिलेटेड वहाँ पे क्या एक्सपीरियंस रहा, क्या क्या चीज़ें कैसी हुई, कौन सी कीज़ अलाउ हैं, कैसा कीबोर्ड था, कैसे बैचेस बने, फिर टाइपिंग पास करने के बाद क्या हुआ, ये सारा मैं इस वीडियो में डिटेल प्रोवाइड करूँगी। बहुत सारे बच्चे पीएसटी में भी आउट हुए, क्यों आउट हुए, ये सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बताऊँगी। लेकिन उससे पहले मैं ये बताना चाहूँगी जिन लोगों का सीआरपीएफ टाइपिंग टेस्ट है वो बिल्कुल परेशान ना हो। आप यूट्यूब पे सर्च कर रहे हो, बार बार सर्च कर रहे हो और बहुत सारा टाइम इधर उधर आप अपना वेस्ट कर रहे हो, तो उससे ज़्यादा बेटर है कि आप अपना टाइपिंग पे फोकस करो। थोड़ा बहुत आप वीडियोस भी देखो, हर चीज़ नॉलेज गेन करना भी ज़रूरी है कि आप वहाँ टाइपिंग में देना जाओ उससे पहले आपके सारे डाउट्स क्लियर होना भी बहुत ज़रूरी है। बट मैं यही बोलूँगी कि आप वहाँ पर जाना तो कुछ पॉइंट्स जो वीडियो में बताऊँगी वो बहुत ज़रूर, वो ज़रूर आप ध्यान देना। और सबसे ज़्यादा आप परेशान नहीं हो, बिल्कुल पैनिक नहीं होना वहाँ पर, बहुत केयरफुली कॉन्फिडेंटली वहाँ पे टाइप करना, क्योंकि वहाँ का एटमॉस्फेयर अलग है और घर का एटमॉस्फेयर अलग होता है टाइपिंग पे। तो वहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा पैनिक नहीं होना है, क्योंकि घबराहट में भी वहाँ पे बहुत बच्चे फेल हो रहे हैं। इस वीडियो में मैं पूरा डिस्कस करूँगी कीबोर्ड कैसे मिल रहा है, डबल स्पेस, कैप्स लॉक की और कैसे एरर Count हो रही है, ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर भी चुकी हूँ। यहाँ पर थोड़ा बहुत जो वहाँ पर चीज़ें मैंने फेस की वो मैं आपको बताना चाहूँगी कि कितने बजे पहुँचना है, कैसे क्या ये सारी चीज़ें। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा कि मैं पूरा शेयर करूँगी वहाँ पे एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि और भी फर्दर डिटेल्स जो बच्चे भी मुझे अलग अलग सेंटर से प्रोवाइड कर रहे हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ।
सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे क्या क्या ले जाने होंगे, जो कि बहुत ज़रूरी है। और इन डॉक्यूमेंट्स के आप कम से कम दो सेट ज़रूर लेके जाना, जिससे कि आपको वहाँ पे प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि एंड टाइम में वहाँ पे ज़ेरॉक्स के लिए कोई अगर नहीं मिला तो आप लोगों को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। क्योंकि एक बार अगर आप सेंटर के अंदर चले जाओगे तो वहाँ से बाहर नहीं आ पाओगे। तो जो भी एस्पिरेंट्स हैं वो अपना आईडी प्रूफ, जैसे कि मेनली आधार कार्ड ले जाइएगा। बाकी आप दो आधार कार्ड, दो एडमिट कार्ड ज़रूर ले जाना। आप चाहो तो कैफ़े से एक एडमिट कार्ड निकलवा लो और उसी की फ़ोटो कॉपी करा लेना, बट दो एडमिट कार्ड आप ले जाना। बाकी टेंथ की, ट्वेल्थ की मार्कशीट ले जाना। यहाँ पे पासिंग सर्टिफिकेट, जैसे सीबीएसई बोर्ड से मेनली जो बच्चे पढ़ रहे पढ़े होंगे उनको ट्वेल्थ की मार्कशीट के अलावा एक और सर्टिफिकेट मिला होगा। बाकी हर बोर्ड पे अलग से नहीं मिलता, बट वहाँ पर अगर मिला हुआ है तो वो आपको लेकर जाना है। फिर आपको फोर फोटोग्राफ्स लेके जानी है। बाकी आप अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ साथ हार्ड कॉपी ज़रूर लेके जाना, जिसे ज़ेरॉक्स बोलते हैं। बाकी आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। आपके पास अगर कास्ट सर्टिफिकेट स्टेट का है तो ठीक है, लेकिन आपके पास सेंट्रल का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास क्रूशियल डेट नहीं का नहीं है अगर कोई भी सर्टिफिकेट, तो आप वहाँ पे ऑफिसर से बात कर लेना। इतना मैटर इशू नहीं कर रहा है कि क्रूशियल डेट का है या नहीं है, क्योंकि जैसे कि एक दो एक्सपीरियंस थे जिनका कास्ट सर्टिफिकेट जो था वो सेंट्रल का नहीं था डेट का, जो कि क्रूशियल डेट दी गई थी तो उनको ऑफिसर्स ने बोला, ठीक है, चलो डेट के बाद का कोई बात नहीं, हम एक्सेप्ट कर ले रहे हैं। तो यहाँ पर ये अलग अलग सेंटर पर डिपेंड करेगा कि वहाँ के ऑफिसर्स कैसे हैं, बट उन्होंने उसको बाहर नहीं निकाला, उन्होंने उसका एक्सेप्ट कर लिया है। बाकी जिनका नहीं है क्रूशियल डेट से वो परेशान ना हो, वो वहाँ सेंटर पर जाएँगे तब देख लेना, वहाँ पे बात कर लेना, एक बार रिक्वेस्ट कर लेना थोड़ा। लेकिन वैसे मेनली क्रूशियल डेट का आप याद रखना, हर डॉक्यूमेंट आपका जब कभी भी कोई भी वैकेंसी आती, कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो आप क्रूशियल डेट से पहले का ही रखा करो रेडी करके, जिससे कि आपको कभी प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े, क्योंकि हर जगह पे एक्सेप्टेबल नहीं होता है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप कैरी करके ज़रूर जाना। बाकी थोड़ा बहुत अपने लिए खाने के लिए सामान लेते चले जाना, क्योंकि वहाँ पर अगर आप जाओगे तो जो कैंटीन है वहाँ पर आप ले सकते हो तो ले सकते हो, नहीं बाकी वहाँ पर आपको ज़्यादा ईटेबल्स थिंग्स नहीं मिलेंगी। तो बाकी आप ये सारी चीज़ें देख लो, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं आप उनको ज़रूर लेके जाओ। बाकी फ़ोटोग्राफ्स तो ज़रूर फोर लेके जाना और टाइपिंग पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करो। अब यहाँ पर बात करेंगे कि कैसे क्या क्या चीज़ें हुई। जैसे आप वहाँ सेंटर पे पहुँचोगे तो आपका सबसे पहले एडमिट कार्ड देखकर आपकी गेट पे एंट्री की जाएगी। जैसे आप जाओगे तो वहाँ से थोड़ा अंदर जाकर थोड़ा डिस्टेंस में आगे अंदर चलना पड़ेगा, फिर वहाँ पे लाइन बनवाएंगे। लाइन बनवाने के बाद फिर आपको बोलेंगे कि आप इस जगह पर जाओ, इतनी दूर तक आपको जाना है। फिर वो रास्ता बता देंगे, राइट जाओ लेफ्ट जाओ, जिधर भी वहाँ पर बैचेस बनेंगे। आपके जो वहाँ पर बैचेस बनेंगे, वहाँ पर जब आपको एंट्री देने के बाद तो वहाँ पर आपको बोल दिया जाएगा कि आप यहाँ पर लाइन बनाकर खड़े हो जाओ, या फिर बोल देंगे कि लाइन बनाकर बैठ जाओ। तो वहाँ पर जैसा भी आपको बोले आप करना। उसके बाद वहाँ पर सर लोग एक लिस्ट लेकर आते हैं, उसके हिसाब से वहाँ पर नाम बोले जाते हैं लिस्ट में, फिर उस हिसाब से वहाँ पर बैचेस डिवाइड कर दिए जाएंगे। जब वहाँ पर आपको बैचेस बना दिए जाएंगे उसके बाद आपको वहाँ पर अंदर ले जाएंगे और फिर जैसे कि जितने भी वहाँ पर लोग प्रेजेंट होंगे उसके हिसाब से वो लोग बैच डिवाइड करते हैं। जैसे फोर्टी एस फोर्टी फोर्टी का मेरे में तो I think forty forty students का बैच बना था, तीन बैच बने थे मेरे में, जिसमें से मैं मुझे थर्ड बैच मिला था। मैं थर्ड बैच में टाइप करने गई थी। तो वहाँ पर जैसे जैसे तीन बैच बना दिए, मान लो तीन से चार बैच बने, तो सबसे पहले जो बैच होगा उसका पहला टाइपिंग होगा, फिर सेकंड बैच वाले का टाइपिंग होगा, फिर थर्ड बैच वाले का टाइपिंग होगा, फिर फोर्थ, ऐसे करके जितने भी बैच बनेंगे वहाँ पर आपको टाइपिंग के लिए अंदर जाना होगा। यहाँ पर कितने बच्चे आ रहे हैं कितने नहीं आ रहे हैं, बहुत कम वैसे आ रहे हैं। और कुछ फैक्टर्स जो मैंने ऑलरेडी यूट्यूब चैनल पे आपके साथ डिस्कस किए थे कि क्यों बहुत कम बच्चे आ रहे हैं, किसी का अंडर वेट है, किसी का ओवर वेट है, तो ये सारी चीज़ें आप ना सोचो। मैं इतना बोलूँगी अंडर वेट ओवर वेट वाले ज़रूर जाएँ टाइपिंग देने, बस जिसकी हाइट कम है वो ना जाए, लेकिन जिसकी हाइट है और अंडर वेट ओवर वेट का अगर सोच रहा है तो वो बिल्कुल भी ना जाए। इसका रीज़न मैं बताऊंगी, मैं ऐसा क्यों, वो ज़रूर जाएं, इसका रीज़न मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ कि वो ज़रूर जाएं, जिससे कि वहाँ पर आप लोगों को एक बेनिफिशियल वहाँ पर पॉइंट मिलेगा। वो मैं आगे वीडियोज़ में डिस्कस करूँगी, लेकिन अभी जो मैं बता रही हूँ वो आप ध्यान से सुनिए मेरी बात को कि जिसका भी अंडर वेट या ओवर वेट है वो ज़रूर जाएँ वहाँ पर। बाकी जिसकी आई साइट वीक है वो नहीं जा रहे तो वो अलग फैक्टर हो गया, बट मेनली बहुत सारे एस्पिरेंट्स जो पहले से सोच के बैठे हैं, मैं ओवर वेट हूँ, अंडर वेट हूँ, मुझे वहाँ पर नहीं जाना चाहिए क्योंकि मुझे बाद में अनफिट कर दिया जाएगा। तो आप ये चीज़ बिल्कुल भी मत सोचो, वहाँ पर जाओ। बाकी वहाँ पर मैं टाइपिंग पे गई तो मुझे वहाँ पे ज़्यादा प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ी। ऑफिसर्स बहुत अच्छे थे, अगर कोई क्वेरी नहीं, कोई क्वेरी थी तो आप वहाँ पे पूछ सकते थे, वो बता सकते थे। लेकिन कुछ जो लोग थे वो उनको बार बार डिस्टर्ब कर रहे थे तो उन्होंने शाउट कर दिया था। लेकिन फिर भी आप नॉर्मली बोलोगे तो वो एक एक दो दो चीज़ें अगर आप पूछ रहे हो तो वो क्लियर कर दे रहे थे कि ऐसा ऐसा है। बाकी फिर इतना ज़्यादा वो डिटेल भी नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं, बट हाँ आपके जो क्वेरीज होंगी वो आपको बता देंगे। सबसे पहले यहाँ पे जो लोग पहुँचेंगे उनको सात बजे तक पहुँच जाना है। कोशिश करना आप वहाँ पर सात बजे से पहले पहुँचने की, क्योंकि वहाँ सात बजे के बाद से एंट्री स्टार्ट कर देते। करेक्ट सात बजे तो मेरी एंट्री नहीं हुई थी, हाँ, लेकिन मैंने एग्जैक्ट टाइम नहीं देखा था क्योंकि मैं भूल गई थी टाइम देखना जल्दी जल्दी हड़बड़ाहट में। बट वहाँ पर आप कोशिश करना कि आप हर हाल में आठ बजे तक हर हाल में वहाँ पे पहुँच जाना, क्योंकि आपको जो टाइम दिया गया है सेवन आवर्स वो बहुत ज़रूरी है और वो सेवन ए एम है, सुबह पहुँच जाना आप। बाकी आपका वहाँ पर टाइपिंग होगा, जो टाइपिंग क्लियर कर लेंगे उनका फिर पी एस टी होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिर बाद में मेडिकल भी होगा। तो जो भी एस्पिरेंट्स टाइपिंग क्लियर कर लेंगे, टाइपिंग पास करेंगे, फिर उनको आगे प्रोसेस डॉक्यूमेंट वेरिफिके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और पीएसटी के लिए भेजा जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को कुछ पॉइंट्स बताना चाहूँगी, जैसे कि वहाँ पर आप जाओगे तो आपको थोड़ी नर्वसनेस लगेगी, घबराहट होगी, परेशान हो जाएंगे थोड़े आप, लेकिन ये चीज़ आपको नहीं करनी है। अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश करना कि आप वहाँ पे परेशान घबराहट बिल्कुल आपको फील ना हो। थोड़ी बहुत तो होगी, लेकिन फिर भी कोशिश करना है अपने माइंड को बिल्कुल रिलैक्स रखने की, क्योंकि हड़बड़ाहट में भी बहुत सारे बच्चे हैं जो वहाँ पे गड़बड़ कर रहे हैं। तो आप अपने माइंड को बिल्कुल आप अपने माइंड को बिल्कुल रिलैक्स रखना, क्योंकि अगर आपका माइंड रिलैक्स रहेगा तो आपसे वहाँ कम गलतियाँ होंगी। हड़बड़ाहट में आप वहाँ पे ज़्यादा गलतियाँ नहीं करोगे, क्योंकि यहाँ पर टाइपिंग स्पीड आपको इंग्लिश में थर्टी फाइव और हिंदी में थर्टी, लेकिन उससे ज़्यादा मस्ट है आपका एक्यूरेसी। तो एक्यूरेसी पे भी यहाँ पे बहुत ध्यान देना है। बात कर लेते हैं कुछ चीज़ें जो आपको वहाँ पर ध्यान रखनी है। सबसे पहले तो वहाँ पर जो पैरा मिलेगा आप कोशिश करना उसको एक दो बार एक झलक देख लो, उसकी स्टार्टिंग की कुछ लाइनें। फिर वहाँ पर अगर आपकी कोई डाउट होती तो आप ऑफिसर से पूछ ज़रूर लेना पहले ही टाइपिंग से कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं। वैसे वो डांट भी सकते हैं आपको, लेकिन फिर भी आप डर, बिना डरे बात कर लेना, क्योंकि हर ऑफिसर एक जैसा नहीं होता है। तो कुछ होते हैं जो बता भी देते हैं, अगर वो आगे पीछे खड़े तो उनसे पूछ लो तो वो कह देते हैं हाँ ऐसा है या नहीं, बस वो हल्का सा इशारा भी करके आपको हिंट बता देंगे कि हाँ ऐसा है या नहीं है। बाकी वो इतना खुल के वो भी नहीं बता रहे हैं, बट फिर भी आप कोशिश करना कि अगर कोई क्वेरी हो तो आप पूछ लेना। सबसे पहले आपको वहाँ पर बैक स्पेस अलाउ नहीं होगी, आप वहाँ पे बैक स्पेस की बिल्कुल यूज़ नहीं कर सकते हो। यहाँ पे स्क्रॉल जो होगा वो ऑटो होगा। यहाँ पर स्क्रॉल बार का सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये आ रहा है कि जब आप टाइपिंग स्टार्ट करोगे तो आपका जो पैसेज आप टाइप करोगे वो पूरा एक बार में दिखाई नहीं दे रहा है, तो उसके लिए आपको माउस से ऊपर नीचे करना पड़ सकता है। बट यहाँ पर 10 मिनट में आपको पूरा टाइपिंग करके दिखाना होगा, जो कि पॉसिबल नहीं है कि आप वहाँ पर अच्छे से स्क्रॉल कर पाओ, क्योंकि जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे आपका पैरा ऊपर जो टाइप करके आए होगे वो ऊपर चलता जाएगा, जो आपको दिखाई नहीं देगा। तो इस चीज़ को लेकर भी बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं जो प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। मुझे भी प्रॉब्लम हो रही थी कि मैं ऊपर नहीं देख पा रही थी, बट जब मैं टाइप कर रही थी मैंने पेपर कीबोर्ड के जस्ट बगल में रख कर देखा था कि कुछ कीज़ थी, मैंने पैसेज में देखा कि मुझे वहाँ तक पहुँचना है नहीं पहुँचना है। उसके बाद मैंने पेपर को कीबोर्ड के जस्ट थोड़ा सा बगल में ही रख लिया कि मैं हल्के से बस नज़र करूँ, मुझे पैसेज दिख जाए और फिर मैं स्क्रीन में देख कर टाइप कर सकूँ। तो मैं मेनली कोशिश यही कर रही थी, स्क्रीन पे देखकर कोशिश कर रही थी टाइप करने की। पैरा लिखते समय आपको नीचे स्क्रॉल करके टाइप नहीं करना पड़ेगा, वहाँ पे वो अपने आप ऊपर की तरफ शिफ्ट होता जाएगा। तो बहुत सारे लोगों को ये डाउट था, आई थिंक अब यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। आपको सिर्फ और सिर्फ लिखते रहना है, you you should keep writing, आपको लिखते रहना है सिर्फ बस। आपको वहाँ पे पैरा चेंज करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस वहाँ पर आपको ध्यान देना है कि जो वर्ड्स या लाइन है वो आपको मिस्टेक नहीं करनी है, क्योंकि वहाँ पर अगर आपने ऊपर कोई गलतियाँ कर दी हैं, ऊपर कोई वर्ड या लाइन गलत हो गई तो आप उसको स्क्रॉल करके ऊपर देखने की गलती मत करना, बिल्कुल नहीं, क्योंकि वो चीज़ आप नहीं देख पाओगे। तो आप सिर्फ और सिर्फ टेन मिनट्स में आपको डिसाइड करना है कि आपकी एक्यूरेसी यहाँ पर अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि यही टेन मिनट्स आपको डिसाइड कर देंगे कि आप टाइपिंग पास करके आगे प्रोसेस में बढ़ पाओगे या नहीं और अपना यहाँ पे सिलेक्शन इस बार ले पाओगे या नहीं। तो अगर कोई वर्ड या लाइन गलत हो जाता है तो उसको ऊपर स्क्रॉल करके फिर नीचे करके ऐसे देखने की गलती बिल्कुल मत करना। बाकी यहाँ पर पैरा जो होगा वो अप्रॉक्सीमेटली अगर आपका 400 वर्ड का आ रहा है तो आप एक ही पेज का जो पैरा है वो टाइप कर लोगे तो भी आपके लिए सही है, लेकिन विद एक्यूरेसी आपको टाइप करना होगा, क्योंकि अगर यहाँ पर इंग्लिश में आपकी 35 से कम स्पीड आएगी तो क्वालिफाई नहीं होंगे, हिंदी में अगर 30 से कम आएगी तो क्वालिफाई नहीं होंगे। यहाँ पे सिर्फ 5% एरर्स ही अलाउ है। एरर्स कैसे Count हो रही है इसका वीडियो मैं ऑलरेडी यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। बाकी Double Spacebar जो लोग क्लिक कर दे रहे हैं उसकी गलतियाँ कैसे Count हो रही है ये भी मैं यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। डबल स्पेस वाली गलतियाँ आप लोग ना करना, वो वीडियो ज़रूर देख लेना आपके वहाँ पर डबल स्पेस की कैसे गलतियाँ हो रही हैं जो बच्चे ज़्यादा कर दे रहे हैं, जिससे कि थोड़ा बहुत आपका डाउट क्लियर कर पाऊँ। मैं यहाँ पे कोशिश कर रही हूँ जितना ज़्यादा से ज़्यादा आपके डाउट्स क्लियर कर सकूँ, कोशिश कर रही हूँ करने की। तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आगे जिनका टाइपिंग लगा हुआ है वो उनके डाउट्स क्लियर हो जाए और उनको काफ़ी हेल्प भी मिल पाए। यहाँ पर कीबोर्ड का सबसे ज़्यादा मेनली क्वेश्चन आ रहा है, तो कहीं कहीं पे सेंटर पे कुछ बच्चों ने मुझे बताया था कि मिनी आ रहा है, बट यहाँ पर मुझे प्रोडॉट का मिला जो कि काफ़ी अच्छा था, इसकी कीज़ भी सॉफ्ट थी और अच्छे खासा चल रहा था। इसमें मुझे परेशानी नहीं हुई। बहुत सारे एस्पिरेंट्स मुझे बोल रहे थे पहले कि कीबोर्ड की कीज़ रुक रही हैं, कम दब रही हैं, सही से नहीं दब रही हैं।
बट मुझे ऐसा कोई भी यहाँ पे सिचुएशन फेस नहीं करना पड़ा। यहाँ पे बहुत अच्छे से टाइप जो कीबोर्ड था उसमें अच्छे से टाइप कर पा रही थी और बहुत अच्छा था। पेपर आपको जो मिलेगा ना वो आप पे डिपेंड करता है, आप उसको लेफ़्ट रखते हो, राइट रखते हो, आगे रखते हो, पीछे रखते हो, कैसे भी रखो। कंप्यूटर और कीबोर्ड के जगह में अगर हल्का सा फोल्ड करके आप पेपर रखना चाहो तो रख सकते हो, क्योंकि वहाँ पे इतना ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। पेपर आपको कैसे रखना है, टाइप आपको करना है, ये आप पे डिपेंड करता है। कोई कैसे बताएगा कि कैसे रखना है, तो आपको पता होगा ना कि आप पेपर कैसे रखोगे। जैसे मैंने बता रही हूँ कि मैंने कीबोर्ड के हल्का सा बगल में रखा था कि मुझे वो मतलब बहुत घूम कर ना देखना पड़े, आगे हल्का सा ही बस ऐसे नज़र करूँ तिरछी कि मुझे वो दिख जाए। और फिर मैं सामने स्क्रीन पे देख के टाइप कर रही थी, कीज़ में नहीं देख रही थी, क्योंकि कीज़ आपको ऑलरेडी लर्न होनी चाहिए। क्योंकि बहुत सारे एस्पिरेंट्स क्या कर रहे थे, कीज़ में देख रहे हैं, फिर पैरा में देख रहे हैं, फिर स्क्रीन पे देख रहे हैं, फिर पैरा पे देख रहे हैं, फिर स्क्रीन पे देख रहे हैं, फिर कीज़ पे। अरे ये ब्लंडर मिस्टेक्स नहीं करनी है। आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करो, अगर उसमें टाइपिंग है तो आपको पहले से ही टाइपिंग अपनी प्रिपेयर करके रखनी होंगी। किसी भी टाइपिंग के एग्ज़ाम को पास करने के लिए आपको कीज़ बहुत अच्छे से लर्न होनी चाहिए। जैसे कि ए एस डी एफ वाली जो पूरी होती है वो होम रो की, उसके ऊपर Q W E R T Y वाली, फिर नम लॉक की, मतलब हर एक एक की शिफ्ट किधर होती है, कैप्स लॉक की किधर होती है, ये सारी आपको किसी भी टाइपिंग एग्ज़ाम में पास करने के लिए पता होना चाहिए। यहाँ पर आप कोई भी वर्ड स्किप मत करना, क्योंकि वर्ड अगर आपने कोई स्किप कर दिया तो फिर वो एरर काउंट होता चला जाएगा, उस समय आपको समझ में नहीं आएगा। जैसे कि अगर लिखा हुआ है रोहन इज़ अ बॉय, आपने रोहन इज़ लिखा, ए गायब कर दिया, बॉय लिख दिया, तो जो आप बॉय लिखोगे उसके बाद से एरर आपकी वहाँ पे काउंट होगी, क्योंकि आपने ए वर्ड स्किप कर दिया है तो वो ए आपका स्किप हो गया तो वो आगे शो होता रहेगा, तो जो कि उस समय नहीं पता चलता, बट लास्ट में वो एरर काउंट हो जाती है। यहाँ पर कीबोर्ड बिल्कुल नॉर्मल ही आ रहे हैं, H P, Dell, Zebronics, Prodot, बाकी फ्रॉन्टेक और बहुत सारी अलग अलग कंपनियों के आपको यहाँ पर कीबोर्ड देखने को मिलेंगे, जो कि नॉर्मल है, अच्छे से चल रहे हैं। तो कीबोर्ड के लेकर आप टेंशन ना करो, सबसे ज़्यादा आप फोकस करो टाइपिंग पे, क्योंकि अगर आप आ, को कंफर्टेबल, सपोज मान लो फॉर एग्जांपल कि अगर आपको कीबोर्ड बहुत अच्छा भी मिल गया, लेकिन अगर आपकी टाइपिंग स्पीड विद एक्यूरेसी वहाँ पर नहीं आ रही है तो क्या फ़ायदा उस कीबोर्ड का। इसलिए कीबोर्ड को लेकर इतना टेंशन मत लो, अपने टाइपिंग पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करो। पैसेज ईजी आ रहा है, पैसेज में आपको पैरा चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत बड़े बड़े वर्ड्स मेरे पैरा में नहीं थे, पैरा ठीक था, ईजी था, मुझे तो कन्वीनियंट लगा, मैंने अच्छे से टाइप भी कर लिया। बाकी पैरा टाइप करते समय full stop, comma, capital letters का बहुत ध्यान देना कि कहाँ पे कैपिटल और कहाँ पे फुल स्टॉप है, क्योंकि जैसे बहुत सारे एस्पिरेंट्स कैप्स लॉक की गलती कर रहे हैं कि कैप्स लॉक की, जैसे कि जब आईडी लॉगिन कराई गई तो कैप्स लॉक की प्रेस करवाया गया, तो वो कैप्स लॉक की ऑन करने के बाद ऑफ करना भूल गए, जिसकी वजह से उनका जो पैरा था वो स्टार्टिंग में कैपिटल लेटर्स में ही टाइप होता चला गया। तो ये गलतियाँ आप ना करो, इस वजह से बता रही हूँ कि जब आप अपना आईडी लॉगिन करोगे, पासवर्ड डालोगे, अपना आईडी डालोगे, उसके बाद कैप्स लॉक की ऑन करने के बाद आप बंद ज़रूर कर देना, ये इस चीज़ की श्योरिटी एक बार ज़रूर चेक कर लेना, नहीं तो जब आपका टाइपिंग स्टार्ट होगा तो आपके स्टार्टिंग लेटर्स कैपिटल बनते चले जाएंगे और फिर आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ जाएगी। क्योंकि आप जब बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं जो जैसे ही पैरा देखते हैं, टाइमर स्टार्ट होता है, तुरंत आप वो टाइपिंग स्टार्ट कर देते हैं। और फिर कभी-कभी कुछ लोग तो मैं देख रही थी कि एस्पिरेंट्स बता भी रहे थे कि जो कुछ हैं जो सिर्फ पैरा कीबोर्ड में देख रहा है, पैरा कीबोर्ड में देख रहा है, स्क्रीन पे देख ही नहीं रहे, तो ऐसे में आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने कैप्स लॉक की ऑन की है या ऑफ की है, तो आपकी पूरी एरर्स काउंट होती चली जाएंगी। इस तरीके से टाइप पास टाइपिंग पास नहीं कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान देनी होगी। कैप्स लॉक की बहुत मेजर फैक्टर आ रहा है बहुत सारे एस्पिरेंट्स का, इस वजह से भी टाइपिंग पास नहीं हो पाया है। टाइपिंग में आपको पूरे टेन मिनट्स मिलेंगे, वो टाइमर स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही आपका टाइम स्टार्ट होगा आपको टाइपिंग स्टार्ट कर देनी है।
वीडियो को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, इसके आगे का वीडियो जो है वो आपको सेकंड पार्ट में मिल जाएगा। वीडियो बहुत लंबी हो रही थी, इस वजह से इसको दो पार्ट में डिवाइड किया है, जिससे कि ईजिली डाउनलोड होकर आप लोगों को अवेलेबल हो सके। तो जो भी एस्पिरेंट्स वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी और भी फर्दर अपडेट्स देती रहूँगी। अलग अलग सेंटर पर क्या कीबोर्ड मिल रहा है मैं इसका एक अलग से आपको वीडियो प्रोवाइड करूँगी, जिससे सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाए। बाकी और भी जो क्वेरी है सीआरपीएफ टाइपिंग से रिलेटेड वो सारी अपडेट करती रहूँगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और पार्ट टू ज़रूर देख लीजिएगा, उसमें आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे जो इस वीडियो में बचे होंगे। Thank you. Please like, share and subscribe my channel.